परगी अरजुन सिंग दाव साहब की इसमिती में नहिशूल की त्रे दिवसी स्वास्थ सिवीर का आयोजन आज चुराथ सर्रा में किया गया है और चिरायू हास्पीटल के तत्वाधान में ये पूरा आयोजन किया गया है तो आएए हम चिरायू मेडिकल कालेज के यमडी अजय गोयन का जी से बात करते हैं सबसे पहले यमपिलाइम जमें आपका स्वागत है ये किस तरह का सिवीर है चुकि ये जो पूरा सिवीर है आपके नित्यत में आयोजित किया गया है चिरायू मेडिकल कालेज की पूरी टीम यहाँ पर लगी हुई है मानने हमारे बड़े भाई राहुल भाईया के कहने पर चिरायू अस्पताल की पूरी टीम ने एक चुरहत विधानसभा छेतर सर्रा में अरजुन आधार शिला पर एक मिनी हॉस्पिटल बनाया है मिनी हॉस्पिटल का मतलब होता है कि सारी विधाओं के विशेशग्य और उनके जूनिय डॉक्टर्स यहाँ पर कंसल्टिशन चेम्बर्स के अंदर बैठेंगे और वो सब मरीज जिनको जरुत है उन सब की जाँच परताल कंसल्टिशन करेंगे और जरुत पढ़ने पर उनके सब इन्वेस्टिगेशन जैसे ECG, Blood Sugar, X-ray Chest, Cardiac Color Doppler, 2D Echo, Ultrasound और तमाम सारी पैथालोजी के टेस्ट यहीं पर होंगे इनकी रिपोर्ट दो से तीन घंटे पर पेशिंट्स को वापस दी जाएगी उसके आधार पर उनका डाइगनोसिस होगा और जिनको यहीं पर ट्रीटमेंट की जरुत है वो ट्रीटमेंट लिखकर उनको दवाएं दी जाएगी और उन मरीजों को जिनको सर्जिकल करेक्शन की जरुत है जैसे अभी कुछ मरीज मिले जिनको हाट के वाल बदलने की जरुत है एक मरीज मिला जिसको गरदन में गुठलियों का आपरेशन कराने की जरुत है उनको भोपाल चिरायू मेडिकल कॉलेज ले जाया जाएगा उनका पूरा संपूर्ण ट्रीटमेंट निशुल किया जाएगा और वापस उनको भीजने की विवस्था जो राहुल भीया ने कराई है वो पूरी विवस्था से वापस यहां पर चुरहट भेजा जाएगा ये सभी काम पूरे निशुल क होंगे आज दाव की स्वर्गे अर्जुन सिंग की स्मरती में राहुल वहिया ने चुरहट में रखा है पिछले साल उन्होंने यही कैम मजोली में रखा था और उस समय भी 30 से 40 अजार मरीज आये थे और करीब 1800 मरीजों को हम भोपाल निशुल्क आपरेशन के लिए लेके गए थे और वापस भिजवाने की विरस्ता राहुल वहिया ने की थी आज अभी चुरहट में पहला दिन है और सभी विधाओं के विशेशग्य यहाँ पर आ चुके है चिरायू मेडिकल कॉलेज से करीब साले 300-400 लोग आये हैं जिसमें 1500 डॉक्टर्स हैं पूरी 15 अलग अलग विधाओं के और स्पेशलिस्ट हैं उन जाचों को करने के लिए डॉक्टर गोयंका अगर हम कोरोना काल की बात करें तो आप पूरे प्रदेश में एक ऐसे एकलावते डॉक्टर थे और चिरायू मेडिकल जो कालेज है वो पूरा केंदर बिंदू बना हुआ था उस समय जब लोग घबडाए हुए थे तो आपने लोगों के अंदर साहस और एक उस्सा बरधन का भी काम किया है और जिस तरह से आपने ट्रीटमेंट किया है कोरोना काल में लोगों के लिए एक सबक बन गया है उस भी से में आपका क्या क्या कोविट 19 एक छुपा हुआ व अलग-अलग सिटीज में पहुचा भोपाल सीधी गौालियर सभी जगे पहुचा और तहसीरों पहुचा मैं कहूंगा गाउं तक भी पहुचा और टोलों तक पहुचा इस बिमारी से जितना बिमारी में दम नहीं था उस से ज़्यादा डर का रोल था घबराई हुई थी ज हिम्मत दिलाने का काम विश्वाश दिलाने का काम ज्यादा जरूरी था वो काम चिरायू मेडिकल कॉलेज ने सोसाइटी की इस जरुत को देखते हुए पूरा करने की कोशिश की कोविड इस क्यूरेबल ये एक कंसेप्ट है बिमारी है लेकिन ये इलाज से ठीक होता है घबराहट से ठीक नहीं होता है घबराहट और नुकसान पहुँचाती है इसलिए हम हिंदुस्तान के लोग मध्यप्रदेश के लोग शुरू में थोड़ा घबरा है लेकिन बाद में स आता रहेगा एक बार फिर डाक्टर गोएन का तीसरी लहर और म्यूटेंट वाइरस ओमिकरान की बात चल रही है कि फिर से लोग डरे हुए हैं सामे हुए हैं कि फिर से उस तरह कि जो मार है कोरोना की फिर से ना लोगों में हैं ओमिकरान एक वाइरस है कोविट का ही वेरियंट है आएगा वो अपना रूप बदल कर जरूर आएगा लेकिन स्वागत है उसका भी क्या करेगा छोटी मोटी बिमारी करेगा लेकिन हम घबराएंगे नहीं हम डरेंगे नहीं और हम जब बड़े बड़े वाइरस से लणना जा था हारेगी नहीं कोविट इस क्यूरेबल कोविट में आपको होने के पहले अपनी लाइफ स्टाइल चेंज करना चाहिए वेक्सिनेशन का काम पूरा करना चाहिए और साथ में कोविड एप्रोप्रेट बिहेवियर के साथ जीना चाहिए मुझे संपूर्ण विश्वास है कि हम कोविट से डरेंगे नहीं हम लड़ेंगे जीतेंगे और इस दुनिया को ये प्रूव करेंगे कि हिंदुस्तान का कोई भी आदमी इससे घबराया नहीं मेरा अंतिम प्रसनाप से है चूंकि जो ये स्वास्त सिवीर है त्रिदीबिसी वो आपकी अग्याई में पूरा आयोजित हो रहा है तो चुरहट विधान सभा के लोगों से आपकी क्या अपील है क्या आप कहना चाहेंगे बता और चिकिस सब्सक्राइब माननी राहुल भहिया द्वारा आयोजित है ये प्रोग्राम हम राहुल भहिया को यहां असिस्ट करने आए हैं हम राहुल भहिया की वो इच्छा और दाव की वो इच्छा कि जिसको जरुत है वहां तक अस्पताल बनाया है हमने हम मिनी हास्पिटल उन लोगों तक लेके आ कालक से डरे हुए वो दो साल के डरे हुए लोग अब अपना रूटीन ट्रीटमेंट कराने के लिए राहुल भहिया की अगवाई में चुरहत विधानसवास चेत्र में सर्रा में अरजुन आधार शिला पर हम लोग आज पहला दिन है और मुझे संपून विश्वासे भगवा यहां भी आने वाले समय में आपके माध्यम से चुरहत शेत्र के वास्यों के लिए खोला जाएगा राहुल भहिया हमारे बड़े भाई हैं और उनकी इच्छा या उनका मन कभी भी खाली नहीं जा सकता चिरायू मेडिकल कॉलेज के होते हुए जैसा वो चाहेंगे यहां प पूरे सिबीर के हर कक्ष में जाकर डाक्टरों को बराबर एडवाईज दे रहे हैं और लोगों का उपचार उनके निर्देशन में हो रहा है आज के लिए बस इतना ही धन्नवाद जाएं